आज चेती नवरात्री के बाहों पर्वोपर जो प्отоुअ करता हूं यह पदा रहे हैं उनका मैं अभीवादन करता हूं और जो आपते धिक मधट एक अगधों के वह तहरां 16 Mai 2019 शाध्य देता हूं और और यहीं एक कामना बनती रहे और पोजेटिव सक्ति एनरजी लोगों तक पहुशती रहे यह में कामना महंदर जी आपको बहुत बहुत पधाई हो कि नौरातर के उसर पे आप जिले हैं और मीडिया कर्मी हैं कई सारे चैनलों से जुड़े हैं आप अमबा जी मंदिर के बारे में रएक तक चुछ पताले आपको बहुत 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 पना हो है और आपको बहुत हो कि संगे煮रंब का मंदिर जो बना हुआ है जो 95 में 75 में इसका रिनोविशन स्टार्ट हुआता नया उसके बाद यह मंदिर अभी बड़ा अलादक बन चुका है और फिलार इसका जो मुख्य सिखर है मुख्य सिखर में करीबन 140 किलो सोने की लागत से इसका सुलोण सिखर बना हुआ है और इसका दूसरा फेज जो है 240 किलो की लागत से बनने जा रहा है इसकी भी मंजूरी सरकार ने दे दिये और फिलार में काउं आने वाला समय में 21 पीठों में से पहला है सक्ति लोगा मंदीर कहला आा जएगा म्जाब में जो मंब नदें जो कमें जो पूरा मंदिर हैं उनका हुआ है और सक्ति पीठों में से एक अक्यला ही है से एक मंदिर होगा जो इहां पर अंबाजी मंदिर में गुजरात में इस्तिति कुछ बताना चाहे हैं यह हम लोग का ब्रह्म कुमारी जास्रम महांटावू से यह अध्यात्री प्यात्रा जो है तो यह इसका भोगौली के स्किति बताएंगे हमारे जो और आर्जेस पॉजिटिव मेडिया फैमिली के जो लोग है गुजरात में भी है बड़ोदरा गुजरात से प्रफुल भाई सेट और रंजन बेन सेट जी तो यहां पर आने के लिए कौन-कौन से रूप का इस्तमाल अधिया जा सकता है पहाडी रास्ता जरूर है अगर संबल कराना यह जरूर है क्योंकि जो नया इंसर आता है तो क्या कि टेड़े मेड़े रास्ते होने के हिसाब से कहें उनको दिक्कत ना है तो मैं तो यह कौंगा कि रास्तों पे जाड़ी जंगल है उतका लूप उताट हुए शांती से ऐखी के थाम्बार जागी तो पालंपुर का वालंपुर इं॥ यह जो पाऊंपूर मैं नहीं स्री लंकाँ में है पाकिस्तान वें हरी पर पर चार किलोमेटर की दूरी पर पुरा यहां पर अगर सधालू आते हैं तो कब से कब मंदिर दर्शन कर सकते हैं अब बता रहें कि अंबाजी जो दर्शन करना चाहते हैं बहुत वस्ध्यत्र साभ आये अरम चीटे सवागत हैं जिस जरते में जो सुबह की आरती होती होती है शोबह साध बजय होती है साड़े साथ बजे तक ये आर्टी चलती है और करीबिन साड़े ग्यारा बजे तक मा के दर्शन चलती है उसके बाद जो साड़े ग्यारा बजे मंदीर मंगल होता है और साड़ी बारा बजे से लेके साड़ी चार बजे तक अमबाजी मंदीर में मा के दर्शन खुले रहते है और उसके बाद साम को सायन काल जो आरती बोले जाती है वो साथ बज़े आरती होती है और करीबन रात को नो बज़े तक भक्त जो है मा के दर्सन कर सकते हैं तो आपका बहुत-बहुत अन्यवाद और बधाई हो कि आपने बहुत दिल से जो है RGS Positive Media Family का स्वागत किया है और अन्यासी मीडिया कर्मियों की जो एक भाउना होती है वो रिफलेक्ट होई है और यही positivity पूरे देश में फैलाना चाहते हैं आपके कैमरा मैंन को भी चाहेंगे कि एक बार फोटो सेशन में आ जाएं और हम लोग एक फोटो सेशन भी कर लें और बहुत ही बहुत शुब कामनाय हैं कि इस तरह से Positive Media जो है पूरे देश भर में काम करें और जो भी मीडिया कर भी कहीं भी जा रहे हैं तो यह एक आप कहे जेते हैं कि आप जिसे Positive लोग जो की Media कर्मी नाम सुनते ही इस तरह से आपने स्वागत किया है तो इसके लिए तो मैं पूरी RJS जो 25 राज्यों की फैमली है उनकी तरफ से भी आप दोनों लोगों को बहुत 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 बहुत